हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? पैरों को कैसे स्वस्थ रखें या BABY SOFT feet कैसे प्राप्त करें इस भागम भाग भरी दुनिया में? तो आज हम जानते हैं इसी का routine care. तो सबसे पहले नहाते समय प्यूमिक स्टोन की सहायता से एड़ियों की हर दूसरे दिन सफाई करें, जिससे एड़ियों पर मृत त्वचा की परत नहीं चढ़ेगी। हल्के एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन या साबुन से पैरों को अच्छी तरह से धोएं। तौलिए से सुखाकर पाउडर लगाकर जूते पहनें। मिथाइलेटेड स्प्रिट को दिन में दो बार पैरों की उंगलियों के बीच में लगाएं। नायलॉन के मोज़ों के बजाय सूती मोज़ों का प्रयोग करें। ये पैरों को अतिरिक्त नमी को सोख लेंगे और बैक्टीरिया नहीं पनपेंगे। मोज़े रोज़ बदलें। बहुत सारे कसे हुए जूते ना पहने। कसे हुए जूतों से पैरों में रक्त संचार रुक सकता है। ऐसे जूते पहने जिनमें हवा आ जा सकती हो। लगातार एक ही जूते ना पहने। बदल बदल कर दो तीन जोड़ी जूते इस्तेमाल करें। इस्तेमाल किए जूतों को कुछ देर के लिए हवा में व धूप में रख दें। हमेशा बंद जूते ना पहनें। बीच बीच में सैंडल भी पहन लें। पैरों में असहनीय बदबू आने पर त्वचा रोग विशेषज्ञ से सलाह लें। वे लगाने के लिए कोई लोशन या ट्यूब या खाने के लिए कोई दवा ज़रूर देंगे, जिससे बैक्टीरिया की रोकथाम की जा सके। सही नाप व फिटिंग के जूते पहने, क्योंकि दिन भर शरीर का सारा भार पैरों पर होता है। शाम को जूते खरीदें, इससे पैरों का सही नाप मिलेगा। बारिश में गीले हुए जूते व मोजे देर तक ना पहने। स्विमिंग पूल में चेंजिंग रूम में स्लीपर ज़रूर पहने। दोस्तों, होटल में ठहरे हों या कहीं नहाने के लिए रेलवे स्टेशन का पब्लिक बाथरूम इस्तेमाल कर रहे हों तो हमेशा स्लीपर ज़रूर पहनें। ये routine care आप यदि इस्तेमाल करते हैं तो कुछ ही दिनों में आप स्वस्थ पैरों के मालिक हो जाएंगे और आपके पैर बेबी सॉफ्ट हो जाएंगे। और देखिए, आप अपने पैरों को दिखाकर वाह वाह ही लूट रहे होंगे। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल पर नए हो तो SUBSCRIBE कर दें दोस्तों।